हेलो, नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, मैं हूं चंद्रिका प्रसाद। इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे दोस्तों यूपी टीजीटी के लिए हिस्ट्री का प्रैक्टिस सेट। यह वीडियो दोस्तों यूपी टीजीटी के साथ साथ UP PGT, LT grade, GIC lecturer, NBS, KVS और यूपीएससी की परीक्षा के लिए समान रूप से उपयोगी है। इस प्रैक्टिस सेट में कुल बासठ क्वेश्चन शामिल हैं। यह practice set UP TGT social science 2021 के प्रश्नपत्र की तरह है। इसके प्रश्नों की प्रकृति 2021 में पूछे गए प्रश्नों की प्रकृति पर आधारित है। इसके सारे प्रश्न महत्वपूर्ण हैं। वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए। यह वीडियो आपकी तैयारी में और आपकी सफलता में सहायक सिद्ध होगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हमारा चैनल यूट्यूब के उन बेस्ट चैनलों में से एक है जो केवल UP TGT social science की तैयारी कराता है। दोस्तों, इस प्रैक्टिस सेट का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, प्रागैतिहास के अध्ययन का विषय क्या है? ऑप्शन में दिया है निरक्षर समाजों का इतिहास, साक्षर समाजों का इतिहास, सभ्य समाजों का इतिहास या नगरीय समाजों का इतिहास। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, निरक्षर समाजों का इतिहास। प्रागैतिहासिक काल का इतिहास दोस्तों पूर्ण रूप से पुरातात्विक साधनों पर निर्भर है। इस काल का कोई लिखित साक्ष्य विद्यमान नहीं है, क्योंकि मानव का जीवन आदर्श और बर्बर था। मानव को लेखन का ज्ञान नहीं था, इसलिए प्रागैतिहास के अध्ययन को निरक्षर समाजों का इतिहास कहा जाता है। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, प्राचीन भारत की जोरवे संस्कृति निम्नलिखित राज्यों में से किस स्थान के नाम पर ही नामित की गई है? ऑप्शन में दिया है राजस्थान, गुजरात, कर्नाटक और महाराष्ट्र। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, महाराष्ट्र। प्राचीन भारत की जोरवे संस्कृति यानी कि ताम्रपाषाण कालीन संस्कृति दोस्तों महाराष्ट्र राज्य से संबद्ध है। महाराष्ट्र की ताम्रपाषाण कालीन संस्कृति यानी कि जोरवे संस्कृति के नेवासा, काठे, खामगांव, दायमाबाद आदि पुरास्थलों में घरों में मृतकों को अस्थि कलश में रखकर उत्तर से दक्षिण की स्थिति में दफनाए जाने के साक्ष्य पाए गए हैं। तो महाराष्ट्र इसका सही उत्तर है। प्राचीन भारत की जोरवे संस्कृति महाराष्ट्र राज्य के साथ नामित की जाती है। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी की लिपि की सूचना प्राप्त होती है इनमें से किससे? ऑप्शन में दिया है आभूषणों से, मूर्तियों से, मोहरों से या खिलौनों से। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, मोहरों से। सिंधु घाटी की लिपि की सूचना दोस्तों मेन रूप से मुहरों से प्राप्त होती है। इसके अतिरिक्त कुल्हाड़ियों, मृदभांडों और ताम्रपट्टिकाओं पर भी लिपियां पाई गई हैं। सिंधु लिपि में लगभग चौंसठ मूल चिन्ह और 400 से 500 तक के चित्र अक्षर यानी कि पिक्टोग्राफ हैं।
इनकी लिखावट क्रमशः दाईं ओर से बाईं ओर है, तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, वह सैंधवपुरा स्थल जहां झूकर झांगर संस्कृति विकसित हुई। ऑप्शन में दिया है सुरकोटदा, चन्हुदड़ो, लोथल और कालीबंगा। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, चन्हुदड़ो। सिंधु नदी के बाएं तट पर चन्हुदड़ो स्थित है। इसकी खोज 1931 में एन जी मजुमदार ने किया था। चन्हुदड़ो में सिंधु संस्कृति के बाद झूकर झांगर संस्कृति विकसित हुई, तो आप इसको याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, झूकर संस्कृति एक क्या है? इनमें से बताना है। ऑप्शन में दिया है प्रारंभिक हड़प्पी संस्कृति, परिपक्व हड़प्पी संस्कृति, परवर्ती हड़प्पी संस्कृति और इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, परवर्ती हड़प्पी संस्कृति। सिंधु संस्कृति के बाद चन्हुदड़ो में झूकर झांगर संस्कृति विकसित हुई, इसलिए यह परवर्ती हड़प्पी संस्कृति है। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक विकसित जल प्रबंध का साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? ऑप्शन में दिया है हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल और धौलावीरा। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, धौलावीरा। धौलावीरा दोस्तों गुजरात राज्य में स्थित है। यहाँ से एक विशाल जलाशय प्राप्त हुआ है जिसका आकार 80 गुणे बारह मीटर और उसकी गहराई साढ़े सात मीटर है। इसमें ढाई लाख घन मीटर पानी एकत्रित करने की क्षमता है। धौलावीरा के निवासी एक उन्नत जल प्रबंध व्यवस्था से परिचित थे। ये लोग बांध बनाकर जलाशयों में पानी जमा करते थे, जो एक प्रकार के नवीनतम प्रमाण है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता की खोज किस वर्ष की गई थी? ऑप्शन में दिया है उन्नीस सौ इक्कीस, उन्नीस सौ तैंतीस, उन्नीस सौ सत्रह और उन्नीस सौ इकतालीस। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर पहला, उन्नीस सौ इक्कीस। सिंधु घाटी सभ्यता की खोज दोस्तों उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में की गई थी। भारतीय पुरातत्व विभाग के महानिदेशक दयाराम साहनी ने जॉन मार्शल के निर्देशन में हड़प्पा के टीलों का सर्वेक्षण किया, तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? ऑप्शन में दिया है सोना, चांदी, लोहा और तांबा। बड़ा ही आसान क्वेश्चन है। क्या है इसका सही उत्तर? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, लोहा। सिंधु घाटी के निवासी दोस्तों लोहे से अनभिज्ञ थे। वे केवल कांसे का निर्माण करते थे और उसी के प्रयोग से परिचित थे। हड़प्पावासी कांसा जो है टीना और तांबा मिलाकर बनाते थे।
इसके अतिरिक्त हड़प्पावासी चांदी और सोना से भी परिचित थे। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक पुरुषार्थ के विषय में सत्य नहीं है? ऑप्शन में दिया है, पहला, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष चार पुरुषार्थ हैं। तो यही चार पुरुषार्थ हैं दोस्तों, पहली बात इसकी सही है। फिर अगला है, इसकी संकल्पना प्रवृत्ति यानी कि भोग और निवृत्ति यानी कि संन्यास के मध्य संतुलन के लिए की गई थी। तो यह भी बात सही है, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष जो कि चार पुरुषार्थ हैं, इनकी संकल्पना इसीलिए की गई थी। फिर तीसरा है, पुरुषार्थ भौतिकवाद और आध्यात्मिकता के मध्य समन्वय दर्शाता है। तो यह भी बात पुरुषार्थ के संबंध में सही है। पुरुषार्थ यानी कि धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष भौतिकवाद और आध्यात्मिकता के मध्य समन्वय दर्शाते हैं। फिर चौथा है, पुरुषार्थों का सर्वप्रथम उल्लेख कौटिल्य के अर्थशास्त्र में प्राप्त होता है। तो यह बात दोस्तों सरासर गलत है। पुरुषार्थों का सर्वप्रथम उल्लेख कौटिल्य के अर्थशास्त्र में नहीं बल्कि उपनिषद में उपनिषद में किया गया है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। यही पुरुषार्थों के बारे में सत्य नहीं है। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में कौन तीन ऋणों के सिद्धांत में समाहित नहीं है? ऑप्शन में दिया है पुत्र ऋण, पितृ ऋण, ऋषि यानी कि गुरु ऋण और देव ऋण। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, पुत्र ऋण। पुत्र ऋण दोस्तों तीन ऋणों के सिद्धांत में समाहित नहीं है। तीन ऋणों के सिद्धांत में समाहित है पितृ ऋण, गुरु ऋण और देव ऋण। तो ऑप्शन नंबर पहला इसका सही है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, ऋग्वेद में सूर्य देवता किसका पुत्र माना गया है? ऑप्शन में दिया है उषा, रुद्र, उर्वशी और दयुस। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर पहला, उषा। ऋग्वेद में दोस्तों सूर्य देवता उषा के पुत्र के रूप में वर्णित किए गए हैं, तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, वैदिक नदी कुंभा का स्थान निर्धारित होना चाहिए इनमें से कहाँ? ऑप्शन में दिया है अफगानिस्तान में, चीनी तुर्किस्तान में, कश्मीर में या पंजाब में। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर पहला, अफगानिस्तान में। ऋग्वेद में उल्लिखित नदियाँ कुभा यानी कि काबुल, क्रुमु यानी कि कुर्रम और गोमती यानी कि गोमल और स्वात नदियाँ अफगानिस्तान में बहती थीं। तो ऑप्शन नंबर पहला इसका सही है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बुद्ध की शिक्षाओं के निम्नलिखित पहलुओं में से किसको आश्रित उत्पत्ति के नियम के रूप में जाना जाता है? ऑप्शन में दिया है पटिच्चा समुपद, पंचशील, अष्टांग मार्ग और आर्य सच्चानी। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, पटिच्चा समुपद।
पतिच्चा समुत्पद यानी कि प्रतीत समुत्पाद दोस्तों बौद्ध धर्म का केंद्रीय सिद्धांत है। इसका मतलब होता है प्रतीत यानी कि किसी वस्तु के होने पर, और समुत्पाद मतलब किसी अन्य वस्तु की उत्पत्ति। इसे कार्य कारण सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। तो पहला इसका सही उत्तर है, आप इसको याद रखेंगे। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ किसी पुरुष और महिला के बीच दस प्रकार के सम्मेलन का उल्लेख करता है? ऑप्शन में दिया है बौधायन धर्म सूत्र, आपस्तंभ गृह सूत्र, विनय पिटक और वशिष्ठ धर्म सूत्र। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, विनय पिटक। विनय पिटक का मतलब होता है अनुशासन की टोकरी। बौद्ध धर्म में भिक्षु और भिक्षुणी के रूप में प्रवेश करने वाले शिष्य यानी कि अनुयायी के आचरण व्यवस्थित करने वाले जो नियम बनाए गए हैं उन्हीं को विनय कहा गया है। इसमें पुरुष महिला के बीच दस प्रकार के मिलन का उल्लेख किया गया है जो सामाजिक नियमों के अनुकूल है। तो आप इसको याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। विनय पिटक में पुरुष और महिला के बीच दस प्रकार के सम्मिलन का उल्लेख किया गया है, तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, बुद्ध का क्या अर्थ होता है? ऑप्शन में दिया है प्रबुद्ध, शक्तिशाली, प्रतिभा और धार्मिक उपदेशक। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, प्रबुद्ध। बुद्ध का मतलब है प्रबुद्ध। बौद्ध धर्म के संस्थापक सिद्धार्थ ज्ञान प्राप्त करने के बाद बुद्ध कहलाए। बुद्ध का मतलब होता है प्रबुद्ध। पैंतीस साल की आयु में बोधगया में बैशाखी पूर्णिमा की रात में निरंजना नदी के तट पर पीपल वृक्ष के नीचे सिद्धार्थ को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन महावीर जैन के शिष्य के रूप में संबंधित थे? ऑप्शन में दिया है मक्खल गोसाल, पूरन कश्यप, पकुध कच्चायन और अजित केश कंबलिन। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर पहला, मक्खल गोसाल। मक्खल गोसाल दोस्तों प्रारंभ में महावीर के शिष्य थे, लेकिन मतभेद हो जाने के कारण इन्होंने महावीर की शिष्यता त्याग दी। इसके बाद आजीवक संप्रदाय की स्थापना की जो एक हज़ार दो ईस्वी तक बना रहा। आजीवक संप्रदाय दोस्तों नियतिवाद के नाम से जाना जाता है। इसके अनुसार विश्व की प्रत्येक वस्तु भाग्य द्वारा पूर्व नियंत्रित और पूर्व संचालित होती है। तो आप इसको याद रखेंगे। इनमें से मक्खल गोसाल जो थे वह महावीर जैन के शिष्य के रूप में संबंधित थे पहले।
फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिनों में जैन धर्म स्वीकार कर लिया था, यह किस ग्रंथ से ज्ञात होता है? ऑप्शन में दिया है भद्रबाहु चरित, अर्थशास्त्र, इंडिका या भगवती सूत्र। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, भद्रबाहु चरित। जैन ग्रंथ भद्रबाहु चरित से यह जानकारी प्राप्त होती है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म स्वीकार कर लिया था। इसी ग्रंथ से यह जानकारी प्राप्त होती है कि चंद्रगुप्त मौर्य भद्रबाहु के साथ दक्षिण भारत के श्रवणबेलगोला में तपस्या करने लगे थे। चंद्रगुप्त मौर्य ने श्रवणबेलगोला में संलेखना पद्धति से अपना प्राण त्यागा था। श्रवणबेलगोला कर्नाटक में स्थित है, तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ मौर्य इतिहास पर प्रकाश नहीं डालता है? मौर्य इतिहास। ऑप्शन में दिया है देवी चंद्रगुप्तम, मुद्रा राक्षस, कौटिल्य का अर्थशास्त्र और मेगस्थनीज की इंडिका। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर पहला, देवी चंद्रगुप्तम। देवी चंद्रगुप्तम दोस्तों विशाख दत्त का एक नाटक है। इसमें चंद्रगुप्त विक्रमादित्य से पूर्व रामगुप्त का गुप्त शासक के रूप में उल्लेख किया गया है। यह ग्रंथ मौर्य इतिहास पर प्रकाश नहीं डालता है, जबकि कौटिल्य का अर्थशास्त्र, विशाख दत्त की दूसरी पुस्तक मुद्रा राक्षस और मेगस्थनीज की इंडिका, इनसे मौर्य साम्राज्य के संबंध में पर्याप्त जानकारी प्राप्त होती है। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, चंद्रगुप्त मौर्य अपने जीवन के अंतिम वर्षों में एक जैन साधु के साथ दक्षिण भारत चला गया था। उस साधु यानी कि जैन मुनि का क्या नाम था? ऑप्शन में दिया है हरिभद्र, भद्रबाहु, स्थूलबाहु या हेमचंद्र। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों option number B, Bhadrabahu. Bhadrabahu. Chandragupta Maurya दोस्तों अपने जीवन के अंतिम वर्षों में जैन साधु भद्रबाहु के साथ श्रवणबेलगोला चला गया था। यह मैसूर यानी कि कर्नाटक में स्थित है। दो सौ अट्ठानवे ईस्वी में यहाँ पर उसने संलेखना विधि से, जो कि उपवास की एक विधि होती है, उस, उसके माध्यम से अपना शरीर त्याग दिया था। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य की श्रद्धा इनमें से किसमें थी? ऑप्शन में दिया है बौद्ध धर्म, जैन धर्म, शैव धर्म या वैष्णव धर्म। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर बी ही इसका सही उत्तर है, जैन धर्म। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन सी रचना हर्ष द्वारा रचित नहीं है? ऑप्शन में दिया है रत्नावली, नागानंद, हर्षचरित और प्रियदर्शिका। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, हर्षचरित।
हर्षचरित किसने लिखा है? बाणभट्ट ने। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही है, यही जो है हर्ष द्वारा रचित नहीं है। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बाईस, निम्नलिखित में से किस महाकवि ने सती प्रथा का विरोध करते हुए इसे आत्महत्या माना है? ऑप्शन में दिया है कालिदास, बाणभट्ट, शूद्रक और भास। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, बाणभट्ट। बाणभट्ट दोस्तों हर्ष के दरबारी कवि थे। उन्होंने हर्षचरित्र और कादम्बरी नामक रचना लिखा है। बाणभट्ट ने सती प्रथा का विरोध किया है और इसको आत्महत्या के समान माना है। मेधातिथि ने भी सती प्रथा का विरोध किया है, तो आप इसको भी याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, हर्षचरित के किस अध्याय में विंध्य के जंगलों में रहने वाले धार्मिक संप्रदायों का वर्णन है? ऑप्शन में दिया है अध्याय दो में, अध्याय चार में, अध्याय सात में या अध्याय आठ में। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, अध्याय आठ में। हर्षचरित दोस्तों बाणभट्ट ने लिखा है। इसमें कुल आठ अध्याय हैं। इसके पहले अध्याय में बाणभट्ट की जीवनी और उसके परिवार के विषय में है। दूसरे, तीसरे और चौथे अध्याय में हर्ष और थानेश्वर के राजवंश का इतिहास है। छठवें और सातवें अध्याय में हर्ष से संबंधित युद्ध और संधियों का उल्लेख है। और अंतिम यानी कि आठवें अध्याय में विंध्य के जंगलों में रहने वाले धार्मिक संप्रदायों का इसने उल्लेख किया है। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ऐहोल अभिलेख का लेखक कौन था? ऐहोल अभिलेख का लेखक कौन था? ऑप्शन में दिया है रवि कीर्ति, पुलकेशिन, भारवि और दंडिन। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, रवि कीर्ति। बादामी के चालुक्य वंश के शासक पुलकेशिन द्वितीय का ऐहोल अभिलेख है। इसके लेखक हैं रवि कीर्ति। प्रशस्त के रूप में उल्लिखित लेख की भाषा संस्कृत है। प्रशस्त के अंत में रवि कीर्ति ने स्वयं को कालिदास और भारवि के समान माना है। इस लेख में पुलकेशिन द्वितीय के द्वारा हर्षवर्धन के परास्त होने का वर्णन किया गया है, तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शासक ने गजनी के अल्पतगीन अल्पतगीन के खिलाफ गठबंधन बनाया था? ऑप्शन में दिया है आनंदपाल, जयपाल, भीमदेव और कामलुक। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, जयपाल।
जयपाल दोस्तों हिंदू शाही वंश का एक प्रसिद्ध शासक था। इसने गजनवी वंश के शासक अल्पतगीन के खिलाफ एक गठबंधन बनाया था। अल्पतगीन का शासनकाल है 933 से नौ सौ तिरसठ। इसके बाद अल्पतगीन के दास सुबुक्तगीन ने इस पर नौ सौ सतहत्तर ईस्वी में आक्रमण किया तथा कुछ भाग को जीता। फिर उसके बाद सुबुक्तगीन के पुत्र महमूद गजनवी ने जयपाल को परास्त किया था। तो आप इसको याद रखेंगे, ऑप्शन नंबर दूसरा इसका सही है। अल्पतगीन के खिलाफ जयपाल ने गठबंधन बनाया था। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने इल्तुतमिश को एक ऐसा संदेश भेजा था जिसमें मंगोलों के खिलाफ गठबंधन की मांग थी? ऑप्शन में दिया है नासरुद्दीन कुबाचा, जलालुद्दीन मंगबर्नी, एलदौज और बख्तियार खिलजी। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों option number B, Jalaluddin Mangbarni. Khwarizm वंश के अंतिम शासक जलालुद्दीन मंगबर्नी दोस्तों मंगोल आक्रमण के कारण दिल्ली सल्तनत के सुल्तान इल्तुतमिश के शरण में दिल्ली आ गया था। मंगबर्नी ने इल्तुतमिश से शरण मांगी थी, लेकिन इल्तुतमिश ने मना कर दिया था। मंगबर्नी ने ही मंगोलों के विरुद्ध एक होने के लिए इल्तुतमिश और दिल्ली के तुर्की मामलुक सुल्तान के साथ गठबंधन करने की प्रार्थना की थी, लेकिन उसने मना कर दिया था। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, मंगोलों का आक्रमण सर्वप्रथम किस सुल्तान के समय में हुआ था? ऑप्शन में दिया है इल्तुतमिश, बलबन, अलाउद्दीन खिलजी और शेरशाह। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, इल्तुतमिश। मंगोलों का आक्रमण सर्वप्रथम इल्तुतमिश के शासनकाल में हुआ था। मंगोलों का आक्रमण इल्तुतमिश के समय में बारह सौ इक्कीस ईस्वी में तब हुआ जब चंगेज खां मंगबर्नी का पीछा करते हुए सिंधु नदी के तट तक आ गया था। फिर अगला क्वेश्चन है, बरीद कौन थे? तो आप जानते ही हैं, गुप्तचर अधिकारी को बरीद कहा जाता था। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मोहम्मद बिन तुगलक। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन संबंधी प्रयोग किस कारण से विफल हुआ? तो यह विफल हुआ था दोस्तों क्योंकि व्यापक स्तर पर नकली सिक्कों की ढलाई शुरू हो गई थी। ऑप्शन नंबर बी वाला इसका सही उत्तर है। व्यापक स्तर पर नकली सिक्कों की ढलाई की वजह से मोहम्मद बिन तुगलक की सांकेतिक मुद्रा का जो प्रयोग था वह विफल हो गया था। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित इतिहासकारों में से किसने मलिक काफूर के दक्षिणी अभियानों का सर्वाधिक आधिकारिक विवरण दिया है? ऑप्शन में दिया है अमीर खुसरो, इब्न बतूता, इसामी और जियाउद्दीन बर्नी। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, अमीर खुसरो। मलिक काफूर के दक्षिण अभियानों का सर्वाधिक आधिकारिक विवरण अमीर खुसरो ने अपनी पुस्तक खजाइन उल फुतुह में दिया है। अमीर खुसरो की पुस्तक खजाइन उल फुतुह को तारीख ए अलाई के नाम से भी जाना जाता है। इसमें अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल के पंद्रह वर्षों का विवरण मिलता है। इसी पुस्तक में मलिक काफूर के दक्षिण अभियानों का बृहद वर्णन किया गया है, तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सिकंदर सानी की उपाधि किस सुल्तान ने धारण की थी? ऑप्शन में दिया है बलबन, फिरोज तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी और सिकंदर लोदी। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों option number C, Alauddin Khilji. Alauddin Khilji ने दोस्तों सिकंदर ए शानी यानी कि दूसरा सिकंदर, द्वितीय सिकंदर की उपाधि धारण की थी, तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, तैमूर प्रतिनिधि खिज्र खां के द्वारा संस्थापित राजवंश को सैयद वंश क्यों कहा जाता है? क्योंकि खिज्र खां पैगंबर का वंशज था। ऑप्शन नंबर बी वाला इसका सही उत्तर है। खिज्र खां दोस्तों पैगंबर का वंशज था, इसीलिए उसके द्वारा स्थापित राजवंश को सैयद वंश कहा जाता है। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, अकबर ने मनसब प्रणाली की स्थापना कब की थी? ऑप्शन में दिया है 1560 में, 1565 में, 1575 में और 1580 में। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों 1575 में, ऑप्शन नंबर सी। अकबर ने 1575 में मनसबी व्यवस्था के आधार पर सैनिक संगठित किए। मनसब का मतलब होता है श्रेणी अथवा पद, और मनसबदार का मतलब होता है वह अधिकारी जिसे शाही सेना में एक पद प्राप्त होता है। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित इतिहासकारों में से कौन अकबर का समकालीन नहीं था? ऑप्शन में दिया है अबुल फजल, बदायूनी, निजामुद्दीन अहमद और लाहौरी। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों option number D, Lahori. Badayuni, Abul Fazal और निजामुद्दीन अहमद अकबर के समकालीन थे, जबकि अब्दुल हामिद लाहौरी शाहजहां के समकालीन थे। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, अकबर ने राजपूतों को अपने पक्ष में करने के लिए कौन सी नीति नहीं अपनाई? ऑप्शन में दिया है विवाह संबंध, धार्मिक सहिष्णुता, उच्च पद प्रदान करना और जीते हुए प्रदेश को वापस करना। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, जीते हुए प्रदेश को वापस करना।
आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, किसने सफलतापूर्वक विद्रोह करके जहांगीर को अपने सैनिक कैंप में बंदी बना लिया था? ऑप्शन में दिया है खुर्रम, महावत खां, खुसरो और आसफ खां। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों option number B, Mahavat Khan. Mahavat Khan ने दोस्तों 1626 में विद्रोह करके जहांगीर को बंदी बना लिया था। नूरजहां के राजनीतिक और प्रशासनिक कार्यों में हस्तक्षेप की वजह से महावत खां जहांगीर से दुखी था। वह उसको समझाने के लिए उसको बंदी बनाया था। तो आप इसको याद रखेंगे। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अकबर के समय शेख मुबारक द्वारा जारी राजाज्ञा के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? इसमें दिया है पहला, उलेमा राज्य का आध्यात्मिक प्रमुख है। दूसरा है, बादशाह शरीयत को बदल सकता है। तीसरा है, बादशाह उलेमा से ऊपर है। और चौथा है, बादशाह राज्य का आध्यात्मिक प्रमुख है। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, उलेमा राज्य का आध्यात्मिक प्रमुख है। अकबर के समय शेख मुबारक द्वारा जारी राजाज्ञा में बादशाह को शरीयत को परिवर्तित करने का अधिकार प्राप्त था। बादशाह का पद उलेमा से ऊंचा होता था और बादशाह को ही राज्य का आध्यात्मिक प्रमुख बताया गया है, ना कि उलेमा को। तो ऑप्शन नंबर पहला इसका गलत है, उलेमा राज्य का आध्यात्मिक प्रमुख नहीं होता था। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस अंग्रेज यात्री ने अकबर के अधीन रत्न विशेषज्ञ की नौकरी प्राप्त की थी? ऑप्शन में दिया है Ralph Finch, William Leeds, James Story और इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों option number C, James Story. अंग्रेज अधिकारी जेम्स स्टोरी ने दोस्तों अकबर के अधीन रत्न विशेषज्ञ की नौकरी प्राप्त की थी। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है अठारह सौ सत्तावन के फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन के गदर के समय बैरकपुर में अंग्रेज कमांडिंग अफसर कौन था? ऑप्शन में दिया है colonel Finch, Henry Lawrence, Henry Lawrence Hersey और सर ह्यू व्हीलर। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, हैरसे। फिर अगला क्वेश्चन है, मंगल पांडे किस विद्रोह से संबंधित था? ऑप्शन में दिया बैरकपुर, मेरठ, दिल्ली और दीनापुर। तो इसका सही उत्तर क्या है? बैरकपुर, ऑप्शन नंबर पहला। फिर अगला क्वेश्चन है, किस एक भारतीय नेता ने यह स्पष्ट माना कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस इसलिए बनी है कि वह अंग्रेजी राज की रक्षा हेतु अभय कपाट के रूप में कार्य कर सके? ऑप्शन में दिया है लाला लाजपत राय, व्योमेश चंद्र बनर्जी, गोपाल कृष्ण गोखले और सुरेंद्रनाथ बनर्जी। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है लाला लाजपत राय। ऐसा मानना था दोस्तों लाला लाजपत राय का। आप इसको याद रखेंगे।
फिर अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन के समय क्रांतिकारी समाजवादी पार्टी की स्थापना हुई थी? ऑप्शन में दिया है रामगढ़ अधिवेशन 1940, हरिपुरा अधिवेशन 1938, कराची अधिवेशन 1931 और लाहौर अधिवेशन 1929। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, रामगढ़ अधिवेशन 1940। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, सूची एक का मिलान सूची दो से कराना है। सूची एक में दिया है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित नेतृत्वकर्ता और सूची दो में दिया है विद्रोह का केंद्र। इसमें पहला है दोस्तों नाना साहब। तो आप जानते ही हैं नाना साहब ने नेतृत्व किया था कानपुर से, तो पहले का हो जाएगा दूसरा। उसके बाद है नवाब हमीद अली खां, ये इन्होंने नेतृत्व किया था दिल्ली में। उसके बाद है मौल-, मौलवी अहमदुल्लाह, ये थे फैजाबाद के, तो अवध रहेगा। तीसरे का हो जाएगा सी का हो जाएगा तीसरा, और मनीराम दीवान थे आसाम से, तो डी का हो जाएगा चौथा। इसका सुमेलन आप इस प्रकार से कर सकते हैं, आप इसको याद रखेंगे। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किसी मौलवी ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को जिहाद यानी कि धर्मयुद्ध की संज्ञा दी थी, वो इनमें से कौन थे? ऑप्शन में दिया है अहमदुल्लाह, सरफराज अली, शरीयतुल्लाह और शाह वजी उल्लाह। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर पहला, अहमदुल्लाह। मौलवी अहमदुल्लाह शाह दोस्तों अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को फैजाबाद में अपना नेतृत्व प्रदान किया। ये अंग्रेजों के सर्वाधिक कट्टर दुश्मन थे। वे मूल रूप से तमिलनाडु के रहने वाले थे, लेकिन फैजाबाद में आकर बस गए थे। तो ऑप्शन नंबर पहला इसका सही है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विद्वान ने इस बात का विरोध किया कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रमुख कारणों में से एक कृषि समाज की बेचैनी भी थी? ऑप्शन में दिया है Richard Home, John W K A, Ranjit Guha और एच जी केने। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों option number C, Ranjit Guha. फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन पानीपत के किसी युद्ध से संबद्ध नहीं है? ऑप्शन में दिया है 1526 ईस्वी, 1556 ईस्वी, 1642 ईस्वी और 1761 ईस्वी। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, 1642 ईस्वी। पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, पानीपत का दूसरा युद्ध अकबर और हेमू के बीच 1556 में, और पानीपत का तीसरा युद्ध 1761 में जो हुआ था वह अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में हुआ था। 1642 में पानीपत का कोई युद्ध नहीं हुआ था। आप इसको याद रखेंगे। बढ़ते हैं आगे।
फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हुमायूं जीवन भर लुढ़कता रहा और लुढ़क कर ही जीवन से मुक्त हो गया, यह किसका कथन है? ऑप्शन में दिया है A B Smith, Stanley Lane Poole, Erskine और हैबेल। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों option number B Stanley Lane Poole. Lane Poole का यह कथन है दोस्तों हुमायूं के बारे में। फिर अगला क्वेश्चन है, शिवाजी के मंत्रिमंडल यानी कि अष्टप्रधान की एक विशेषता क्या थी? ऑप्शन में दिया है पहला, इसके सभी मंत्री ब्राह्मण होते थे, सभी नहीं होते थे, केवल सात होते थे। अगला है इसके सात मंत्री ब्राह्मण होते थे, यही इसका सही उत्तर है। शिवाजी के मंत्रिमंडल यानी कि अष्टप्रधान की एक विशेषता यह थी कि इसके सात मंत्री ब्राह्मण होते थे। आप इसको याद रखेंगे। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पेशवा ने पतदाम नामक कर किस पर लगाया था? पतदाम। ऑप्शन में दिया है विधवा पुनर्विवाह, बहुविवाह, बाल विवाह और दहेज। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, विधवा पुनर्विवाह। पेशवाओं ने दोस्तों विधवा पुनर्विवाह पर पतदाम नामक कर लगाया था। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठा सेना का वास्तविक सेनानायक कौन था? ऑप्शन में दिया है नाना फडणवीस, विश्वास राव, सदाशिवराव भाऊ और मल्हार राव होलकर। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों option number C, Sadashivrao Bhau. फिर अगला क्वेश्चन है, मनसबदार प्रणाली किसने आरंभ की थी? ऑप्शन में दिया है बाबर, शेरशाह, अकबर और हुमायूं। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, अकबर। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मराठा शक्त के संस्थापक शिवाजी का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन में दिया है रायगढ़ दुर्ग में, शिवनेर दुर्ग में, पुरंदर के दुर्ग में या तोरण के दुर्ग में। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, शिवनेर के दुर्ग में। शिवाजी का जन्म शिवनेर के दुर्ग में हुआ था। वहाँ की देवी माँ के नाम पर उनकी माँ जीजाबाई ने इनका नाम शिवाजी रखा था। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, शिवाजी की मृत्यु तथा राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? ऑप्शन में दिया है जिंजी, रायगढ़, नागपुर और सतारा। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, रायगढ़।
सोलह में रायगढ़ में शिवाजी का राज्याभिषेक हुआ था और 14 अप्रैल 1680 को यहीं पर शिवाजी की मृत्यु हुई थी। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है, आप इसको याद रखेंगे। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला क्वेश्चन है, अकबर ने किसे जगत गुरु की उपाधि प्रदान की थी? ऑप्शन में दिया है हरि विजय सूरी, हेम विजय गणी, पदम सुंदर और शांति चंद्र। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर पहला, हरि विजय सूरी। अकबर ने हरि विजय सूरी को जगत गुरु की उपाधि प्रदान की थी। पंद्रह में दीन ए इलाही की स्थापना के बाद हरि विजय सूरी को, जो कि एक जैन गुरु थे, इनको अकबर ने बुलवाया था और जगत गुरु की उपाधि इन्हें प्रदान की थी। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, आलमगीर नामा का लेखक कौन था? ऑप्शन में दिया है मिर्जा मोहम्मद काजिम, अमीर खुसरो, मुल्ला मोहम्मद कासिम और इनायत अली। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर पहला, मिर्जा मोहम्मद काजिम। आलमगीर नामा का लेखक दोस्तों मिर्जा मोहम्मद काजिम था। इस रचना में औरंगजेब के प्रारंभिक दस वर्षों का आधिकारिक इतिहास लिखा गया है। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, औरंगजेब ने अपनी विजयों को लिपिबद्ध करने के लिए किस हिंदू इतिहासकार को खोजा था? ऑप्शन में दिया है गंगाधर, ईश्वरदास नागर, महेरा और देवी मिश्रा। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों option number B, Ishwardas Nagar. Aurangzeb ने अपनी विजयों को लिपिबद्ध करने के लिए हिंदू इतिहासकार ईश्वरदास नागर को खोजा था। ईश्वरदास नागर ने फुतुहात ए आलमगीरी में औरंगजेब के चौंतीसवें वर्ष तक के इतिहास को लिखा है। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, भीमसेन की नुस्खा ए दिलकुशा। भीमसेन की नुस्खा ए दिलकुशा जानकारी का स्रोत है कहाँ का? ऑप्शन में दिया है पहला, दक्षिण में मुगल गतिविधियों का, यही इसका सही उत्तर है। भीमसेन का निक भीमसेन की पुस्तक नुस्खा ए दिलकुशा दोस्तों औरंगजेब के शासनकाल में मुख्य रूप से दक्षिण भारत के इतिहास का स्रोत है। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, कलीलाह दिमना निम्नलिखित में से किस ग्रंथ का अरबी रूपांतर है? ऑप्शन में दिया है ब्रह्मसूत्र का, महाभारत का, पंचतंत्र का और सुश्रुत संहिता का। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, पंचतंत्र का।
फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, शिवाजी के बाद गुरिल्ला युद्ध का संचालन किसने किया? ऑप्शन में दिया है बालाजी बाजीराव, बालाजी विश्वनाथ, बाजीराव प्रथम और ये सभी। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, बाजीराव प्रथम। शिवाजी की मृत्यु के बाद दोस्तों बाजीराव प्रथम ने गुरिल्ला युद्ध का संचालन किया था, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, शिवाजी के पश्चात गुरिल्ला युद्ध पद्धति का महानतम प्रतिपादक किस पेशवा को वर्णित किया गया है? ऑप्शन में दिया है बालाजी बाजीराव, बाजीराव प्रथम, बाजीराव द्वितीय और बालाजी विश्वनाथ। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, बाजीराव प्रथम। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, गंगई कोंड की उपाधि किसने धारण की थी? ऑप्शन में दिया है परांतक, राजराज प्रथम, राजेंद्र चोल और ये सभी। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है option number C, Rajendra Chola. Rajendra प्रथम ने गंगा की घाटी में स्थित उत्तरी पूर्वी भारत पर आक्रमण किया था और वहां के पाल शासक महिपाल को पराजित करने के बाद गंगई कोंड की उपाधि धारण की थी। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, चोल राजा किस मत के संरक्षक थे? ऑप्शन में दिया शैव मत, वैष्णव मत, शाक्त मत और बौद्ध मत। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है पहला, शैव मत। चोल वंश के अधिकांश शासक उत्साही शैव थे। उन्होंने भगवान शिव के कई मंदिरों का निर्माण करवाया है, जिसमें राजराजेश्वर नामक शिव का मंदिर प्रमुख है। तो आप इसको याद रखेंगे। इसी क्वेश्चन के साथ हमारी यह वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। अब हम मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।